हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप लोग अपने घरों पे सेफ होंगे। तो आज हम करेंगे मई सेकेंड वीक के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स और साथ ही साथ बता दूं कल ही हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे थर्ड वीक ऑफ मई के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स। तो डेली पीडीएफ आप लोगों को मिलती रहती है, करने का तरीका मैं आपको बता देता हूँ। सिंपल तरीके से करंट अफेयर्स को हम लोग करते हैं। सबसे पहला हम लोग आप लोगों को डेली पीडीएफ जो है वो प्रोवाइड कर देते हैं, जिसमें मैंने आप लोगों से रिक्वेस्ट रहती है कि 5 से 10 मिनट निकाल के आप लोग हमारे टेलीग्राम ग्रुप या ऐप से उस पीडीएफ को रोज एक बार गो थ्रू कर लीजिए। उसके बाद आप लोगों का हम लोग एक Test जो है वो कंडक्ट करवाते हैं, जिसमें उसी पीडीएफ के क्वेश्चंस को Mcqs की फॉर्म में लेके आते हैं और फिर हम लोग यहाँ पे लेके आते हैं टॉप 30 Mcqs की सीरीज, जिसको थोड़ा सा डिटेल में हम लोग यहाँ पे डिस्कस करते हैं। और लास्ट में अब हम लोगों ने शुरू करा है, उसमें क्या होता है, उसमें हम लोग यूट्यूब पे ही 5 सेकंड का टाइमर रख के आप लोगों के लिए एक वीडियो लेके आते हैं, जिसमें 10 से 12 मिनट में हम पूरे हफ्ते की करंट अफेयर्स को यहाँ पे कंप्लीट कर लेते हैं। और जो बच्चा ये चारों चीज़ों को करता है, मुझे नहीं लगता कि करंट अफेयर्स में उसको कहीं पे किसी भी तरीके की प्रॉब्लम जो है वो फेस करने को मिलेगी। तो अगर आप लोग नहीं कर रहे तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप इसको करना शुरू कर दीजिए। साथ ही साथ जो लोग ये चैनल पहली बार देख रहे हैं, आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप लोगों को हर एक अपडेट मिलता रहे। वीडियो शुरू करने से पहले बता दूं, आज ही यूपीएससी का जो एग्जाम है वो कंडक्ट करवाया गया है। आज आपका जो Test नंबर 4 था ये आप लोगों का पोस्टपोन कर दिया गया है। 2 दिन बाद आपको ये Test मिलेगा, क्योंकि अब जो रिसेंट पैटर्न पे पेपर पूछा गया है, हम कोशिश करेंगे कि किसी हद तक उसी तरीके से सिमिलर लेवल को हम लोग मेंटेन करके आपके इस Test में डालें। तो चलिए, साथ ही साथ जो बच्चे कश्मीर से हैं, Junior Assistant की तैयारी कर रहे हैं, आप लोगों के लिए भी कोर्स हमारी ऐप पे अवेलेबल है, आप लोग उसको ज्वाइन कर सकते हैं। Jkssb का एक न्यू बैच चल रहा है और अगर आप लोग हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं, आप हमारी लाइब्रेरीज में विजिट कर सकते हैं, जो कि आपको परेड और उधमपुर में मिल जाएगी, जम्मू में। तो अगर कोई भी क्वेरी आप इस नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास को बिना ज़्यादा टाइम वेस्ट किए। सबसे पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, मई महीने में ही अभी हाल ही में कौन सी ऐसी पहली इंडियन एयरलाइन बनी है जिसने ऑपरेट करी है commercial domestic flight with sustainable aviation fuel. अब ये जो SAF आप लोग यहाँ पे देख रहे हैं, ये काफी इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है वो हम साथ में डिस्कस करेंगे। पहले मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे कौन है जिसने ये करा है, तो ये है आपकी विस्तारा, एयर विस्तारा जो है, इन्होंने यहाँ पे पहली इंडियन कैरियर बनी है जिसने ऑपरेट करा है कमर्शियल डोमेस्टिक फ्लाइट को, जिसमें सस्टेनेबल एविएशन फ्यूल जो है यूज किया गया है। अब इससे होगा क्या, देखो अब इससे होगा क्या, जो तकरीबन 10,000 पाउंड का जो अगर मैं बात करूं कार्बन डाइऑक्साइड की जो एमिशंस होती हैं उसको कहीं ना कहीं ये रिड्यूस करेगी, तो इसलिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप लोगों को ये याद रखना है। अब विस्तारा की अगर मैं बात करूं, ये किसका ब्रांड है, देखो ये फ्लैगशिप ब्रांड है टाटा SII airlines का, टाटा SIA airlines का ये एक जॉइंट वेंचर अगर आप लोग मान लीजिए ये है जो टाटा सन्स और सिंगापुर एयरलाइंस का है, तो यहाँ पे नाम इसको याद रखिएगा। अब ये फ्लाइट हुई कहाँ से कहाँ तक थी ये भी कई बार अगर पूछा जाता है तो याद रखना, ये इंटरनेशनल जो हमारा इंदिरा गांधी एयरपोर्ट है जो दिल्ली में है, वहां से ये चली थी छत्रपति शिवाजी महाराज जी इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो कि आपका मुंबई में है। तो यहाँ पे इसको याद रखना। इसमें जो टोटल जो फ्यूल था अगर मैं बात करूं तो 17% SAF था और 83% जो था वो जो कन्वेंशनल जेट फ्यूल जो यूज किया जाता है वो था। यहाँ पे इसको आप लोग याद रखिएगा। और इसी के साथ एक और चीज आपको यहाँ पे याद रखनी है, विस्तारा की ही अगर मैं बात करूं तो विस्तारा को बेस्ट ओवरऑल एयरलाइन का अवार्ड भी मिला है। ठीक है, ओवरऑल एयरलाइन का अवार्ड जो बेस्ट ओवरऑल ये जो अवार्ड मिला है यहाँ पे, ये मिला था Central Southern Asia 2023 regional passenger choice awards में। तो ये भी याद रखना, ये भी अभी थोड़े टाइम पहले ही मिला, तो ये दोनों पॉइंट्स आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट पे आते हैं। Who has recently received the 13th edition of the Bharat Ratna Dr. Ambedkar Award from former President of India Ramnath Kovind ji? देखो ये जो अवार्ड है यहाँ पे बहुत सारे बच्चे ना कई बार इसको स्टार्टिंग से ऐसे देख के कंफ्यूज हो जाते हैं। तो ये जो अवार्ड है ये डॉक्टर अंबेडकर अवार्ड है। डॉक्टर अंबेडकर भारत रत्न थे तो इस अवार्ड का नाम ये पूरा है। ये भारत रत्न अवार्ड नहीं है, ये अवार्ड दिया जाता है। तो ये अवार्ड मिला किसको है ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ये अवार्ड से सम्मानित किया गया है यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ को, जिनके लिए कहा गया है कि जो किस चीज के लिए मिला है, तो इनको ये कहा गया है कि इन्होंने फेयर फ्री यूपी जो है वो बनाया है, इसलिए इन्हें यहाँ पे इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। यहाँ पे इसको याद रखना। ये अवार्ड और भी लोगों को मिला है, लेकिन नाम यहाँ पे योगी आदित्यनाथ जी का याद रखिएगा, ये आपसे पूछा जा सकता है। यूपी के ये सीएम है, यूपी की कैपिटल है लखनऊ, और लखनऊ जो है ये किसकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है, ये है राजनाथ सिंह जी की, जो कि इस समय हमारे डिफेंस मिनिस्टर भी हैं। यहां तक क्लियर है। नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, हम लोगों ने आपके साथ ऑलरेडी शेयर करा था। अभी कौन सी इंडियन नेवल शिप है जिसने रिसेंटली डिकमीशन करा है by the Indian Navy in Kochi after 36 years of service. 36 साल की सर्विस देने के बाद जो आईएनएस मगर थी उनको डिकमीशन कर दिया गया है। इनका नाम यहाँ पे याद रखना। ये जो पॉइंट्स हैं ये पूछे जाते हैं आपके जो रिसेंट, मान लीजिए जो एग्जाम आपके आने वाले 1-2 महीने में अगर होंगे तो इस तरीके के क्वेश्चन ये पूछे जाते हैं। ये वो क्वेश्चंस नहीं है जो आपसे थ्रू आउट ईयर पूछे जाते हैं। वो कुछ क्वेश्चंस होते हैं सिलेक्टिव जो आपको एसएससी में देखने को मिल जाएंगे, Jkssb में देखने को मिल जाएंगे। ये उस तरीके के क्वेश्चन है जैसे ये आपके मई में अगर हुआ है, अगर मान लीजिए आपके अगस्त तक कोई एग्जाम है तो वहां ये क्वेश्चंस डायरेक्टली आपके पूछे जाते हैं। रिसेंट जो 3-4 महीने के करंट अफेयर्स होते हैं, तो इसलिए इसको भी याद रखना। 36 साल की सर्विस करके आईएनएस मगर जो है उसे डिकमीशन करा गया है। Border road organisation day BRO हर साल ऑब्जर्व करता है 7 मई के दिन।
अब ये कौन सा रेजिंग डे था? देखो ये था 64th raising day. अब आप लोगों को यहाँ पे पता होना चाहिए BRO और NHAI में क्या डिफरेंस है। देखो जो भी हमारे हाईवेज बनते हैं, जो नॉर्मल हमारी जो रोड्स पे अगर मैं बात करूं जो हाईवेज बनाए जाते हैं वो काम होता है National Highway Authority of India का। लेकिन BRO क्या करता है, ये जो बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन है, जितने भी हमारे हिली एरियाज आ जाते हैं या जो बॉर्डर कनेक्टिंग रोड्स आ जाती हैं वो सब बनाई जाती हैं BRO के द्वारा। ये बनाई कब गई थी? ये बनाई गई थी 7 मई 1960 के दौरान, ठीक है। ये उस दिन बनाई गई थी और इसका जो मेन एम रहता है वो यही रहता है कि जो बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन के पर्सनल होते हैं, ये जो डे ऑब्जर्व किया जाता है इसका मेन एम रहता है जो पर्सनल्स होते हैं और जितने भी रैंक के ऑफिसर्स होते हैं उनको इन्वाइट किया जाए और एक जो काम किया जा गया है इनके द्वारा, जितने भी ब्रिजेस हो गए, रोड्स हो गई, वो सब BRO के द्वारा बनाए जाते हैं, तो उसको ये ऑब्जर्व करते हैं हर साल। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। यहाँ तक नेक्स्ट पे आते हैं। हाँ, which of the following social security schemes along with Atal Pension Yojana have observed the 8th anniversary on 9th May 2023? देखो अब यहाँ पे क्या है, 8th anniversary है 2023 में मनाई जा रही है, तो यानी कि वही एक ऐसी चीज है जो कि अभी रिसेंटली यहाँ पे शुरू करी गई है। तो इसका पहले बता दूं कि क्या नाम है, तो ये यहाँ पे इसका नाम है प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना और साथ ही साथ अटल पेंशन योजना, ठीक है। तो इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आंसर क्या होगा? इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग अगर मैं बात करूं तो ऑप्शन ए एंड बी यानी कि फर्स्ट एंड सेकंड जो है वो सही आंसर है। लेकिन साथ ही साथ याद रखना अटल पेंशन योजना भी जो है इसी दौरान शुरू करी गई थी। अगर यहाँ पे टोटल बताऊं कि कितने लोग हैं जिस पे एनरोल्ड हैं, तो यहाँ पे अगर मैं बताऊं तो 16.2 करोड़ पीपल जो है वो जीवन ज्योति बीमा में एनरोल्ड हैं, 34.2 करोड़ लोग जो हैं वो सुरक्षा बीमा योजना में एनरोल्ड हैं और 5.2 करोड़ लोग जो हैं वो APY यानी कि अटल पेंशन योजना में एनरोल्ड हैं। यहाँ पे आप लोगों को भी बता देता हूँ यहाँ पे होता क्या है, अगर आप लोगों ने इन स्कीम्स में जो है आपने अपने आप को एनरोल करा है, ये प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना और सुरक्षा बीमा योजना, ये आपका जो है पहली अगर मैं बात करूं जीवन ज्योति, ये आपका एक इंश्योरेंस स्कीम है जो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के द्वारा लाई गई थी। यहाँ पे क्या है कि अगर आप लोगों को कुछ भी हो जाता है, आप लोग अगर 18 से 50 साल की एज में हैं, आप लोगों को एक लाइफ कवर मिलता है 2 लाख रुपए का और इसकी जो रिन्यूअल फीस है हर साल की वो तकरीबन 420-30 रुपए के करीब है, जो कि 300 350 से बढ़ाई गई थी अभी रिसेंटली। दूसरी चीज, सुरक्षा बीमा योजना, ये सिर्फ 20 रुपए का इंश्योरेंस है। अगर आपको मान लीजिए कभी कल को ये एक एक्सीडेंट इंश्योरेंस स्कीम आ जाती है, इसमें अगर कल आपको कोई आपकी एक्सीडेंटल डेथ हो जाती है, डिसेबिलिटी आपको कोई हो जाती है, तो 18 से 70 साल की एज में तो अगर आपका कोई बैंक अकाउंट है या पोस्ट ऑफिस में अगर आप लोगों का है तो आप इसमें जाके एनरोल करवा सकते हैं। ये बहुत अच्छी स्कीम्स हैं। आपको यहाँ पे 20 रुपये सिर्फ साल के देने हैं और आपको 2 लाख रुपए का एक इंश्योरेंस जो है वो यहाँ पे मिल जाता है। APY की अगर मैं बात करूँ तो ये ओल्ड एज इनकम स्कीम है, जिसको हम लोग पेंशन स्कीम भी कह सकते हैं। अब यहाँ पे क्या था, आप लोगों अगर 18 से 40 साल की उम्र में है तो आप इसमें कर सकते हैं, 60 साल के बाद आपको पेंशन मिल जाएगी। तो ये तीन जो थी, इन तीनों पे क्वेश्चंस बने हैं पेपर में, अभी भी बनते आ रहे हैं। और जैसे कि आपको मैंने बताया कि अभी रिसेंटली 8वां साल पूरा हुआ है, तो ये आपसे पूछा जा सकता है। मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के द्वारा ये की जाती है। तो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के मिनिस्टर निर्मला सीतारमन है, जिनकी जो अगर मैं बात करूं कॉन्स्टिट्यूएंसी कहाँ पे है, तो उनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है कर्नाटका में, राज्यसभा मेंबर हैं ये, ठीक है, ये याद रखिएगा। नेक्स्ट पे आते हैं हम लोग। Which of the following points is are correct with respect to Asian Weightlifting Championship Jinju 2023 जो कि मई महीने में हुई है। देखो यहाँ पे अब अगर मैं वेट लिफ्टिंग की बात करूँ तो वेट लिफ्टिंग में एक और विवाद जो है वो सामने आप लोगों के भी चल रहा है, जो हमारे रेसलर्स प्रोटेस्ट कर रहे हैं। फिलहाल मैं आपको इस क्वेश्चन का आंसर बता दूं तो ये तीनों पॉइंट आप लोग यहाँ देख रहे हैं, वो तीनों के तीनों पॉइंट जो है वो बिल्कुल सही है। इंडियन वेट लिफ्टर ने 3 सिल्वर मेडल जो है वो जीते हैं इस टूर्नामेंट में जो साउथ कोरिया में हुई है। बिंदिया रानी देवी ने 2 सिल्वर मेडल जीते हैं। और इसके बाद अगर मैं बात करूं जर्मी लरिनुंगा, इन्होंने भी सिल्वर मेडल जीता है। अब यहाँ पे आपको क्या याद रखना है, आपको इन दोनों रेसलर्स के नाम याद रखने हैं क्योंकि पेपर में पूछा जाएगा कि किस स्पोर्ट्स से रिलेटेड हैं, ठीक है। इस तरीके के क्वेश्चंस ही स्पोर्ट्स में पूछे जाते हैं, आप लोग ये क्वेश्चंस को याद रखना। हाँ, एक चीज और बता दूं, आज ही यूपीएससी का पेपर जो है वो कंडक्ट करवाया गया है, वहां पे भी स्पोर्ट्स के क्वेश्चन पिछले साल नहीं थे, उससे पहले पूछे गए थे, इस बार भी पूछे गए हैं। जो क्वेश्चंस आपको मैंने बताए थे पहले भी, द्रोणाचार्य अवार्ड किस फील्ड में दिया जाता है, अर्जुन अवार्ड किस फील्ड में दिया जाता है, इस तरीके के मैच the following थे। इजी क्वेश्चन था, इजी क्वेश्चन भी पेपर में एक दो को देखने को मिलते हैं। तो इसी तरीके के क्वेश्चंस अगर मैं बात करूं, ये आपको आजकल पूछे जाते हैं कि कौन से स्पोर्ट्स पर्सनालिटी किस फील्ड से रिलेटेड है, तो इनके नाम आप लोग याद रखिएगा। बिंदिया रानी ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इन्होंने 2 मेडल जीते हैं, तो इनका नाम भी याद रखिएगा, ठीक है, दोनों आपसे पूछा जा सकता है। नेक्स्ट पे आते हैं, साहित्य अकादमी अवार्ड विनर जो थे समरेश मजुमदार जी, इनका निधन हो गया है। ये किस लैंग्वेज में लिखते थे? देखो ये थे बंगाली राइटर, बहुत अच्छे ये लेखक थे और साथ ही साथ साहित्य अकादमी अवार्ड विनर भी थे। तो इनका निधन हुआ है, इनका नाम भी याद रखना। ऑबिचुअरीज में क्वेश्चन जो पूछे जाते हैं आज की डेट में ऐसे ही पूछे जाते हैं कि बताइए कौन सी फील्ड में थे या कौन सी लैंग्वेज में लिखा करते थे, तो ये बंगाली में लिखा करते थे, इनका नाम याद रखिएगा।
नेक्स्ट पे आते हैं, कौन सी स्टेट गवर्नमेंट ऐसी बनी है जिसने लॉन्च करा है इंडिया का पहला state robotics framework to promote robotic ecosystem? और ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। कौन सी सरकार है जिसने किया है, तो ये मैं आपको बता दूं, ये है हमारी टी हब 2.0 जिन्होंने लॉन्च करा था। तेलंगाना ने इसको भी हाल ही में लॉन्च करा है। तेलंगाना ने पहली ऐसी इंडियन स्टेट बन चुकी है जिसने स्टेट रोबोटिक्स फ्रेमवर्क को यहाँ पे लॉन्च करा है ताकि जो एक रोबोटिक इकोसिस्टम है उसको प्रमोट किया जा सके। तो ये आप लोग यहाँ पे याद रखिएगा। तेलंगाना के सीएम कौन है इस समय, तो वो है के चंद्रशेखर राव, ठीक है। और इसके साथ गवर्नर का भी नाम याद रख लीजिएगा। गवर्नर कौन है अभी यहाँ पे, गवर्नर है यहाँ पे डॉक्टर टी सौंदरराजन। और यहाँ पे एक टाइगर रिजर्व भी है बहुत फेमस, अमराबाद टाइगर रिजर्व, और साथ ही साथ रामप्पा टेम्पल तो अब आप लोगों को याद हो ही चुका होगा, हम लोगों ने बहुत बार इसको डिस्कस किया है। ये हमारी यहाँ पे 39th UNESCO की तरफ से हेरिटेज साइट जो है ये बनाई गई थी। टोटल यूनेस्को की हेरिटेज साइट है 40, 40वीं कौन सी थी, वो थी धोलावीरा जो कि गुजरात में है। नेक्स्ट पे आते हैं, अभी हाल ही में मई महीने में ही यहाँ पे सेकेंड वीक में क्या हुआ था, कौन सी ऐसी इंडियन स्टेट बनी, आप यहाँ पे देख भी सकते हैं, जिन्होंने इंप्लीमेंट करा है राइट टू वॉक। देखो अभी राइट टू हेल्थ पे हम लोगों ने बात करी थी। राइट टू हेल्थ किसने लॉन्च किया था, राइट टू हेल्थ लॉन्च किया गया था राजस्थान के द्वारा। वैसे ही यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिलेगा राइट टू वॉक। अब यहाँ पे आप लोग सोचेंगे कि ये किस तरीके का है। देखो अब ये क्या है, ये जो लॉन्च किया गया है पंजाब के द्वारा किया गया है। पंजाब के सीएम है भगवंत मान जी, इन्होंने यहाँ पे लॉन्च करा और पहली ऐसी इंडियन स्टेट बन गई है जिसने इंप्लीमेंट करा है यहाँ पे। अब होगा क्या, मैंडेटरी कर दिया जाएगा जितने भी रोड ओनिंग एजेंसीज हैं जिसमें आपकी NHAI भी इंक्लूडेड है। अब ये क्या करेंगे, ये फुटपाथ प्रोवाइड करेंगे, साइकिल ट्रैक प्रोवाइड करेंगे जितनी भी फ्यूचर एक्सपेंशन होगी रोड की या फिर जो भी नई बनाई जाएगी। यानी कि अब मान लीजिए जैसे कि कोई भी रोड बनाई जाती है उसके साथ पे ही अब ये इंश्योर किया जाएगा कि वहां पे आपका फुटपाथ जो है वो भी हो। अगर आप में से कोई चंडीगढ़ गया होगा तो आप लोगों ने देखा होगा चंडीगढ़ में इसी तरीके से क्या होता है, चंडीगढ़ में आपको अलग अलग ट्रैक दिखते हैं जो कि साइकिल के लिए बनाए जाते हैं, जो लोग साइकिल चलाते हैं उनके लिए अलग बनाए जाते हैं। तो इसी तरीके से कोशिश की जाएगी कि साइकिल ट्रैक भी यहाँ पे बनाए जाए और साथ ही साथ यहाँ पे आप लोगों के लिए फुटपाथ भी बनाया जाए। तो ये एक अच्छी इनिशिएटिव है, इस तरीके की चीज़ें काफ़ी अच्छी हैं। तो यहाँ पे ये जो है ये बनाया जाएगा। अब ये जो डायरेक्शन आउट हुई थी, ये डायरेक्शन इशू करी गई थी पंजाब गवर्नमेंट के द्वारा फॉलोइंग, जिसमें दो कोर्ट ऑर्डर्स भी थे पंजाब इंटरेस्ट लिटिगेशंस का, जो पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन का जो PIL file करी गई थी पंजाब और हरियाणा हाई कोर्ट में और सुप्रीम कोर्ट में। तो इतना आप लोग बस याद रखिएगा कि किसके द्वारा किया गया है राइट टू वॉक, तो ये पंजाब के द्वारा किया गया और ये पूछा जरूर जाएगा किसी ना किसी एग्जाम में। गवर्नर की अगर बात करूं तो पंजाब के गवर्नर कौन है, वो है बनवारी लाल पुरोहित जी, ठीक है। और कैपिटल आप लोगों को पता है पंजाब और हरियाणा की सेम है, वो है चंडीगढ़, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट पे आते हैं, अभी recently Indian American development economist और पद्म भूषण अवार्ड विनर जो थे पद्मा देसाई जी, इनका निधन हो गया है। अब यहाँ पे पेपर में पहली चीज आपको ये इस तरीके के क्वेश्चन रेयरली पूछे जाते हैं कि कब इनको मिला था, बट आप लोगों को ये चीज याद रखनी है, ये क्वेश्चन जो है ये पूछा जाएगा कि पद्मा देसाई किस फील्ड से रिलेटेड थी। देखो पद्मा देसाई जी बहुत ही फेमस इकोनॉमिस्ट थी, इनका नाम याद रखिएगा। इस तरीके के ऑबिचुरीज के क्वेश्चंस बहुत हद तक आजकल जो है एग्जाम में पूछा जाता है और इस तरीके के चीज़ें याद रखना। इस क्वेश्चन का आंसर बता दूं, 2009 में इन्हें पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था। पद्म भूषण, विभूषण, ये जितने भी पद्म अवार्डीज होते हैं ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, इनको आपको याद रखना है। नेक्स्ट पे आते हैं, कौन सी स्टेट गवर्नमेंट ऐसी है जिन्होंने अप्रूव करा है chief minister's skill upgradation and global employment scheme, जो कि हेल्प करेगी जितना भी यूथ है to state to pursue careers in foreign nations. तो देखो यहाँ पे ये जो स्कीम अगर मैं बात करूं या फिर ये जो एक प्रोग्राम जो है ये लॉन्च किया गया है, ये किया गया है उत्तराखंड के द्वारा। उत्तराखंड के जो सीएम है इन्होंने अप्रूव कर दिया है यहाँ पे CM skills upgradation and global employment scheme, जिसका हिंदी में भी आप लोग नाम याद रखना, इसका नाम है मुख्यमंत्री कौशल उन्नयन और वैश्विक रोजगार योजना। तो दोनों तरीके से पूछा जा सकता है, तो दोनों यहाँ पे नाम याद रखना। जितने भी यूथ हैं जो कि अपना फॉरेन नेशंस में करियर को जो परस्यू कर रहे हैं उन लोगों के लिए स्कीम निकाली गई है, तो ये पॉइंट जो स्कीम्स हैं ये भी याद रखना। अगर मैं उत्तराखंड की बात करूं तो उत्तराखंड की कैपिटल्स जो हैं वो दो हैं। पहली कौन सी आती है, एक जो पहली चलती आ रही है वो है देहरादून, जिसको विंटर कैपिटल कहा जाता है, और दूसरी एक समर अभी रिसेंटली बनाई गई थी, उसका नाम क्या है, उसका नाम है बहरेसेन, ठीक है। ये दोनों नाम याद रखिएगा। जिनको आप यहाँ देख रहे हैं इनका नाम है पुष्कर सिंह धमी जी, ये है सीएम उत्तराखंड के। गवर्नर कौन है, वो है गुरमीत सिंह जी। देखो मैं ये नाम साथ साथ सबके इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि ये पूछे जा रहे हैं आजकल एग्जाम में कि कौन सीएम है, ज़्यादातर आजकल गवर्नर्स पूछे जाते हैं, तो इसलिए जो जो स्टैटिक फॉर्म में पूछा जाएगा वो हम साथ में डिस्कस कर देंगे। अभी हाल ही में 35th addition जो है वो हुआ है इंडिया और थाईलैंड के कोऑर्डिनेटेड पेट्रोल का, जिसको हम कॉर्पेट भी कहते हैं। देखो कॉर्पेट क्या होता है, कोऑर्डिनेटेड पेट्रोल ऐसा नहीं है कि कॉर्पेट सिर्फ हम थाईलैंड के साथ करते हैं, ये अगर मान लीजिए दो नेवीज हैं जो कहीं पे अभी मान लीजिए अपना पेट्रोलिंग कर रही है और साथ ही साथ बीच में सेम रास्ते में आ रही है, तो ये कोऑर्डिनेटेड पेट्रोलिंग जो है ये हम कर सकते हैं, तो इसको ही हम लोग कॉर्पेड कहते हैं। थाईलैंड के साथ ये हमारा 35th addition था, रिसेंटली हुआ है। कौन सी शिप थी जो अगर बात की जाए अंडमान सी में हुआ, तो इंडियन नेवी और रॉयल थाई नेवी ने यहाँ पे पार्टिसिपेट करा है, तो यहाँ पे याद रखना, ठीक है। ये बेसिकली ये दिखाने के लिए करते हैं कि जो लिंकेज है बिटवीन the two countries और इंश्योर करते हैं सेफ्टी और सिक्योरिटी इंटरनेशनल ट्रेड रूट की जो कि इंडियन ओशन में है। अगर शिप्स की बात की जाए तो इंडियन नेवी से कौन सी शिप थी यहाँ पे, तो वो थी हमारी INS Kesari, ठीक है। ये भी हमारी इंडिजिनसली बिल्ट शिप है, तो इनको भी याद रखना। और अगर बात की जाए थाईलैंड से तो वो थी his Thai majesty ship HTMS, वहां से जो थी उसने पार्टिसिपेट किया। तो दोनों नाम यहाँ पे याद रख लेना, पूछेंगे नहीं बट अपनी नॉलेज के लिए पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, इंडिया ने कितने मेडल जीते हैं वुशु एथलीट्स के द्वारा जो कि मॉस्को वुशु स्टार चैंपियनशिप जो है रशिया में खेली गई थी। दोनों तरीके से याद रखना कि ये इवेंट कहाँ पे हुआ था। तो वुशु की अगर मैं बात करूं तो इंडियन जो वुशु प्लेयर्स थे उन्होंने टोटल 17 मेडल जो है यहाँ पे जीते हैं। 17 मेडल्स यहाँ पे वुशु प्लेयर्स के द्वारा जीते गए थे, तो इसको यहाँ पे याद रखना। और साथ ही साथ आपको एक बात बताऊं कि जितने भी विनर्स थे वुशु स्टार चैंपियनशिप 2023 के इंडिया से, उन सभी ने पार्टिसिपेट किया था खेलो इंडिया वुमेन लीग में जो कि इंडिया में हुई थी। देखो अभी तक खेलो इंडिया की अगर मैं बात करूं, खेलो इंडिया आप लोगों ने सुना होगा, एक तो नॉर्मल गेम्स हम लोग खेलते हैं, ठीक है। मेरे को साथ साथ होमवर्क है बताना कि कहाँ कहाँ पे हुई है। अभी थोड़ा सा कैलाश खेर जी इस पर ना खुश भी थे, ये भी न्यूज़ में था, बताना किस जगह पे हुई है। इसके अलावा खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स हम लोगों ने देखी है, खेलो इंडिया विंटर गेम्स हम लोगों ने देखी है जो जम्मू कश्मीर में होती है, और खेलो इंडिया वुमेन गेम्स भी जो है वो हुई थी। और जितने भी मेडल जीते गए हैं यहाँ पे 17 मेडल आप लोग देख सकते हैं, ये सभी ने इसमें पार्टिसिपेट किया था और यहाँ से शॉर्टलिस्ट होके ये लोग यहाँ पे खेलने गए थे। तो इसलिए ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट बन जाता है। नेक्स्ट पे आते हैं, कौन सी when was the national technology day 2023 observed? Theme याद रखना क्या है, school to startups igniting young minds to innovate. National technology day मनाया जाता है 11 मई के दिन, ठीक है। यहाँ पे इसको याद रखना, 11 मई के दिन इसको मनाया जाता है। थीम भी इसकी याद रखिएगा, थीम है यहाँ पे school to startups igniting young minds to innovate. Next पे आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने है। अभी हाल ही में जो इसराइल के फॉरेन मिनिस्टर एली कोहेन की विजिट थी इंडिया में, उसमें कुछ पॉइंट्स आप लोगों को याद रखने हैं। हम लोग पहले सीधा इसके आंसर पे बात करेंगे, फिर हम लोग थोड़ा सा डिस्कस करेंगे इसको डिटेल में। जितने भी पॉइंट्स यहाँ पे लिखे हैं वो सारे के सारे सही हैं। अब बात करेंगे कि क्या विजिट थी और क्या चीजें जो है वो सामने आई थी। तो जो इसराइल के फॉरेन मिनिस्टर एली कोहेन ने लॉन्च करा एक project world on wheels bus by the embassy of Israel in India. अब पहला पॉइंट यहाँ पे क्या क्वेश्चन बन सकता है, डायरेक्ट क्वेश्चन बन सकता है कि वर्ल्ड ऑन व्हील्स बस जो है, W जिसको वाओ बस भी कहा जा रहा है, ये किसके द्वारा लॉन्च की गई? तो ये इसराइल एम्बेसी के द्वारा लॉन्च की गई है, पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट यहाँ पे क्या है, जो हमारे एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर हैं एस जयशंकर जी और जो इसराइल के फॉरेन मिनिस्टर है एली कोहेन, इनके बीच में एक एग्रीमेंट हुआ है जिसके तहत 42,000 इंडियन वर्कर्स को है to work in the Jewish state of Israel in the fields of construction and nursing. तो यहाँ पे ये नंबर भी याद रखिएगा, टोटल जो 42,000 इंडियंस है उनको यहाँ पे मौका मिलेगा कि वो वहां पे जाके काम कर सकें। तीसरा पॉइंट क्या है, नए एग्रीमेंट काफी सारे साइन किए गए थे बोथ नेशन के द्वारा, ताकि in the area of mobility, water and agriculture. तो यहाँ पे आंसर है इसका, तीनों पॉइंट जो है वो सही है, तो इसको याद रखिएगा। सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट यहाँ पे वाओ बस है जो लॉन्च करी गई थी इसराइल एम्बेसी के द्वारा, ठीक है। ये 9 मई को शुरू किया गया था। नेक्स्ट पे आते हैं, कौन सी ऐसी पहली इंडियन स्टेट है, और इसको भी आप लोग मोस्ट इंपॉर्टेंट मार्क कर लीजिएगा, जिसने लॉन्च करा है institutional ranking framework recently to assess the quality of higher education institution. आप इसको गेस भी कर सकते हैं क्वेश्चन को। 100% लिटरेसी रेट है स्टेट का, तो ये है केरला। केरला ने अभी हाल ही में जो लॉन्च करा है, फॉर्मली लॉन्च करा है केरला इंस्टीट्यूशनल रैंकिंग फ्रेमवर्क, यानी कि जितने भी हायर एजुकेशन के इंस्टीट्यूट है उनको अब एक्सेस होगा कि क्वालिटी जो उससे मेंटेन की जाए कि क्या रैंकिंग है, किसकी कितनी रैंकिंग है। तो ये सारी चीज़ें जो है केरला के द्वारा अभी हाल ही में शुरू करी गई है, तो इसको यहाँ पे आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट पे आते हैं हम लोग 17 क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। Which state has recently launched Geetha Karimkula Bima scheme. अब यहाँ पे देखो ये नाम जो है आप लोगों को वापस से याद रखना है दोनों के साथ ही। तेलंगाना ने यहाँ पे इसको किया है, तेलंगाना के द्वारा किया गया है गीता करिमिकुला बीमा, यानी कि जो कि हमारी टॉडी टैपर्स है कम्युनिटी, ठीक है, उनको 5 लाख रुपए का जो इंश्योरेंस है जो है वो दिया जाएगा। और जो इनकी एग्जिस्टिंग स्कीम थी एक रायथू बीमा, उसको जो है अब डिजाइन किया जाएगा इस रूप में और इसका नाम अब ये रखा गया है। अब यहाँ पे अगर मैं बात करूँ कि इस स्कीम के बारे में ऑब्जेक्टिव क्या होगा इसका, तो यहाँ पे मेन ऑब्जेक्टिव यही है कि फाइनेंशियल सपोर्ट जो है वो दी जाए जितने भी टॉडी टैपर होते हैं वहाँ पे जो एक्सीडेंटली या फिर अनफॉर्चुनेटली जो गिर जाते हैं पेड़ के ऊपर से, जिनको आप यहाँ पे देख सकते हैं, जैसे बहुत ऊंचाई तक जाके आप लोगों ने देखा है कि जो काम करते हैं पेड़ों पे, तो उनके लिए ये स्कीम जो है यहाँ पे लॉन्च करी गई है। अब पहला इसके लिए अब ऐसा नहीं है कि कोई भी जो है जो ये काम करता है वो उसको ये स्कीम मिल जाएगी। पहला पॉइंट ये है कि आप एक परमानेंट रेजिडेंट होने चाहिए तेलंगाना के, दूसरी आप एक टॉडी टैपर होने चाहिए, तीसरी चीज़ ये बोला गया है कि आप लोग एक इकोनॉमिकली बैकवर्ड सेक्शन से बिलोंग करने चाहिए, तब आप लोग यहाँ पे जो है। और सबसे बड़ी चीज़ ये है कि जो ये 5 लाख की मैंने आपको अमाउंट बताई है, कोशिश ये की जाएगी अगर कल को कुछ भी ऐसी मिसहैपनिंग होती है तो 3 से 4 दिन के अंदर अंदर ही उनकी फैमिली को ये जो है दे दिया जाए, जो उनके बैंक अकाउंट में डायरेक्टली ट्रांसफर कर दिया जाए। तो इस तरीके से ये स्कीम लॉन्च की गई है, इसका नाम याद रखिएगा। डायरेक्टली ये भी पूछा जा सकता है कि किसके लिए की गई है और ये भी पूछा जा सकता है कि किसके द्वारा करी गई है। नेक्स्ट बात है क्वेश्चन नंबर 18 की अगर मैं बात करूं, कौन सी ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जिसने रिसेंटली कोलैबोरेट करा है All India Institute of Medical Science AIIMS Delhi के साथ, ताकि इंश्योर किया जाएगा जो पेशेंट की सेफ्टी होती है और क्वालिटी कंट्रोल होता है उसको लेके। तो देखो यहाँ पे एम्स ने पार्टनर करा है WHO के साथ, ड्यूक NUS के साथ, ताकि आंसर मैं आपको बता देता हूँ दोनों के साथ यहाँ पे किया गया है। अब इनके साथ मिलके South East Asian regional office जो है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का, ड्यूक NUS के साथ मिलके इन्होंने यहाँ पे कोशिश की है ताकि जितने भी जो पेशेंट्स होते हैं उनकी सेफ्टी और क्वालिटी कंट्रोल, जो भी उनको दवाइयाँ दी जाती हैं, ये सब चीज़ों का ध्यान रखा जाएगा। तो ये यहाँ पे किया गया। अब ड्यूक NUS की बात करूँ मैं, तो ये जो है ये ड्यूक यूनिवर्सिटी और यूनाइटेड स्टेट्स की अगर एक आपस में ही नेशनल यूनिवर्सिटी का कोलैबोरेशन है, सिंगापुर बेस्ड है ये, तो इन तीनों ने मिलकर यहाँ पे ये शुरू करा है। ये इनिशिएटिव जो है ये एम्स दिल्ली का है, तो पेपर में ज़्यादातर चांसेस यही पूछे जा सकते हैं कि इंडियन ऑर्गेनाइजेशन कौन सी है जिसने यहाँ पे किया है। Name the personality who has recently received the first Astronomical Society of India Govind Swarup Lifetime Achievement Award 2023। Most important reason आप लोगों को पता है, जब कभी भी इस तरीके का कोई पहला अवार्ड जो है वो मिलता है तो ये अपने आप में न्यूज में होता है। प्रोफेसर जयंत विष्णु नार्लीकर जी को इससे सम्मानित करा गया है। ये बहुत ही बड़े एस्ट्रोफिजिस्ट हैं और साथ ही साथ ये प्रेसिडेंट रह चुके हैं एस्ट्रोनॉमिकल सोसाइटी ऑफ इंडिया के, तो इन्हें ये अवार्ड से सम्मानित किया गया है। तो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये पहला अवार्ड है एस्ट्रोनॉमिकल सोसाइटी ऑफ इंडिया का अवार्ड है, लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड, तो ये याद रखिएगा, जयंत विष्णु नार्लीकर जी को ये इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट पे आते हैं, who has recently won the 2023 Swansea University Dylan Thomas Prize, जो कि उनकी डेब्यू बुक को ही मिला है, God's Children Are Little Broken Things, किसके द्वारा ये की गई है? और देखो ये अवार्ड जो है ये काफी इंपॉर्टेंट रखते हैं। किसको मिला है? ये मिला है एरेंजाइन इफेकेंडू को, जो कि नाइजीरिया से बिलोंग करते हैं। अब ये अवार्ड जो है ये पूछे जाते हैं। बुक्स एंड ऑथर्स जो आप लोग देखते हैं कि आपके सिलेबस में मेंशन है, तो उसमें इसी तरीके के जो क्वेश्चंस है ना यहाँ पे पूछे जाते हैं जो करंट अफेयर्स के रिलेटेड होते हैं, या फिर बहुत पुराने जो जैसे महात्मा गांधी ने कौन सी बुक लिखी है, जवाहरलाल नेहरू ने कौन सी लिखी है, सुभाष चंद्र बोस ने कौन सी लिखी है, या तो उस तरीके की स्टैटिक में पूछा जाता है या तो रिसेंटली इस तरीके के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं जो कि न्यूज में होते हैं। तो आपको दोनों याद रखने हैं। नेक्स्ट पे चलते हैं। न्यूज में रहने वाले दुनिया के सबसे अमीर आदमी एलन मस्क ने हाल ही में अपॉइंट करा है सीईओ ट्विटर का किसे, तो ये किया गया है लिंडा यकिरेनो को। लिंडा यकिरेनो को जो बना दिया गया है सीईओ, क्यों बनाया गया है? क्योंकि एलन मस्क ने कहा कि अब वो टेस्ला पे ही पूरा अपना स्पेस एक्स पे ही सारा जो है ध्यान देंगे, तो इस वजह से वो यहाँ से हटे हैं। ये क्वेश्चन पेपर में ऑलरेडी पूछा जा चुका है कि ये टोटल जो डील थी ये कितने रुपए की थी जो खरीदा गया था, तो वो थी 44 बिलियन यूएस डॉलर की डील जो कि एलन मस्क ने यहाँ पे करी थी ट्विटर को खरीदने के लिए। तो ये दोनों पॉइंट्स ये ऑलरेडी पेपर में पूछा जा चुका है, लेकिन ये क्वेश्चंस होते हैं जो बार बार पूछे जा सकते हैं। और साथ ही साथ यहाँ पे नाम याद रखना, लिंडा येकरेनो का नाम भी आपको याद रखना है, ये भी आपसे पूछा जा सकता है। कौन सी पर्सनालिटी ऐसी है जो कि पहली इंडियन ग्लोबल एम्बेसडर बनी है गुच्ची की? देखो गुच्ची एक बहुत बड़ा ब्रांड है। यहाँ पे किसको बनाया गया है ग्लोबल एम्बेसडर? तो ये बनाया गया है आलिया भट्ट को। इससे पहले प्यूमा के द्वारा बनाया गया था किसे? विराट कोहली को, और भी बहुत सारे लोग थे जिनको ये बनाया गया है। बट याद रखना ये जो डील थी ये 100 करोड़ की थी, तो ये भी बहुत पेपर में थी। या ये अब इसको तो काफी टाइम हो चुका है, उसके बाद भी बहुत सारे दीपिका पादुकोण बहुत सारे लोगों को बनाया गया है। बट गुच्ची जैसे ब्रांड ने पहली बार किसी इंडियन को यहाँ पे किया है, ग्लोबल लग्जरी ग्रुप में आता है। तो आलिया भट्ट जो है यहाँ पे इन्हें जो है ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है इसका। नेक्स्ट पे आते हैं, क्या थीम थी वर्ल्ड माइग्रेटरी बर्ड डे की जिसको 13 मई के दिन ऑब्जर्व किया गया था? तो यहाँ पे अगर मैं बात करूं तो पहला क्वेश्चन यहाँ पे यही कंफ्यूजिंग होता है कि वर्ल्ड माइग्रेटरी डे मनाया कब जाता है। तो ये देखो ये दो बार मनाया जाता है, एक तो आपका 13 मई को मनाया जाता है, इसके साथ ये मनाया जाता है 14 अक्टूबर। अगर पेपर में आपको कल को 14 अक्टूबर दिखता है और 13 मई नहीं दिखता है तो ये मत कहना कि क्वेश्चन गलत है। तो ये दोनों चीजें याद रखना। साथ ही साथ इसकी थीम क्या थी इस बार, तो इसकी थीम थी water sustaining bird life, option number second जो था वो इसकी थीम थी, इसको भी आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट पे आते हैं, कौन सी स्टेट ऐसी है जिसने रिसेंटली लॉन्च करा है common digital platform to improve the delivery of welfare schemes. देखो बहुत सारी वेलफेयर स्कीम्स तो आप लोगों ने भी देखा होगा कि हर एक सरकारें जो है वो लॉन्च करती है, जैसे हम लोगों ने भी देखा टॉडी टैपर्स के लिए करी गई है, वैसे ही यहाँ पे अब कोशिश की जाएगी एक कॉमन डिजिटल प्लेटफॉर्म बनाया जाए ताकि इंप्रूव कर दिया जाए जितनी भी वेलफेयर स्कीम्स हैं एक ही जगह पे आपको दिख जाए। इसका नाम भी याद रखना, इसका नाम क्या है? इसका नाम है हिम डेटा पोर्टल। अब यहाँ पे आप हिम से समझ चुके होंगे ये हिमाचल प्रदेश के द्वारा लॉन्च करी गई है। हिमाचल प्रदेश के जो सीएम हैं जिनका नाम भी SSS है, सुखविंदर सिंह सुक्खू जी, इनके द्वारा यहाँ पे कॉमन डिजिटल प्लेटफॉर्म जो है वो लॉन्च किया गया है ताकि जितनी भी वेलफेयर स्कीम्स हैं उनको इम्प्रूव किया जा सके यहाँ पे। तो I hope यहाँ तक ये क्वेश्चन आपको क्लियर होगा। नेक्स्ट पे आते हैं हम लोग। As per the data released by the Ministry of Commerce and Industry, which country emerged as the third largest export destination for India in financial year 2022 and 2023? और साथ ही साथ अब यहाँ पे आपको बता दूं, पहले पे तो हमारे लिए जो है लार्जेस्ट एक्सपोर्ट डेस्टिनेशंस उसमें यूएसए पहले पे है, यूएई जो है वो सेकंड पे है। थर्ड इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि नीदरलैंड जो है यहाँ पे बनी है, नीदरलैंड यहाँ पे थर्ड आई है, यानी कि थर्ड हम लोगों का जो है लार्जेस्ट एक्सपोर्ट डेस्टिनेशन में आई है। तो यहाँ पे इसको याद रखना। ये हम लोगों का इंडिया नीदरलैंड ट्रेड प्रोग्रेस अगर मैं बात करूँ तो वो बहुत बड़ा है, 8 बिलियन से सीधा 13 बिलियन चला गया है, ऑलमोस्ट डबल यहाँ पे जो है वो देखने को मिला है। तो ये आप लोग याद रखिएगा। और ये रिपोर्ट जो है या डेटा जो है रिलीज किसने किया है इसको भी याद रखना। होमवर्क नोट कर लीजिए, मुझे बताइएगा इस समय हमारे यहाँ पे यूनियन मिनिस्टर कौन है मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स की। ठीक है, आज होमवर्क कम दिया है लेकिन इन क्वेश्चंस का आंसर बताइएगा। नेक्स्ट आते हैं, नए डायरेक्टर कौन बने हैं सीबीआई के? सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन के नए डायरेक्टर बनाए गए हैं जो कर्नाटका के डीजीपी है इस समय, प्रवीण सूद जी, इनको बना दिया गया है यहाँ पे सीबीआई के डायरेक्टर 2 साल के लिए। तो यहाँ पे याद रखना, ये जो नाम फाइनलाइज करा गया था ये 3 मेंबर की एक हाई पावर सिलेक्शन कमेटी बनाई गई थी, जिसमें एक नाम जो इन्होंने लीड किया था वो थे प्रधानमंत्री खुद, उनके द्वारा ये फाइनल किया गया है नाम। तो प्रवीण सूद जी का नाम याद रखिएगा, ये इस समय हमारे सीबीआई के डायरेक्टर ने बनेंगे। नेक्स्ट पे आते हैं, कौन से ऐसे यूनियन मिनिस्टर हैं जिन्होंने रिसेंटली लॉन्च करा है मेरी लाइफ यानी कि my life to track the progress between made on mission life. तो देखो यहाँ पे आपको बता दूं ये किया गया है भूपेंद्र यादव जी के द्वारा। भूपेंद्र यादव कौन है? भूपेंद्र यादव हैं environment, forest and climate change के हमारे मिनिस्टर। तो इनके द्वारा लॉन्च करा गया है मेरी लाइफ my life, जो कि एक नई मोबाइल ऐप है ताकि इसे ट्रैक करा जा सके चीज़ों को। ये बहुत पहले मिशन लाइफ जो है, अगर यहाँ पे बात करूँ, मिशन लाइफ जो है ये 2022 अक्टूबर में आया था। ठीक है, तो ये पिछले साल तकरीबन 6 महीने पहले लॉन्च किया गया था प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा, ताकि जो एक ग्लोबल मास मूवमेंट जो है वो की जा सके, तो encourage individuals and community action to protect the environment. तो यहाँ पे इसी का ही एक पार्ट आप लोग मान सकते हैं मेरी लाइफ, तो ये ऐप लॉन्च की गई है। पेपर में पूछा जाएगा कि किस मिनिस्ट्री के द्वारा करी गई है, तो यहाँ पे इसका नाम याद रखिएगा। नेक्स्ट पे आते हैं, 82nd international जो ग्रैंड मास्टर बने हैं रिसेंटली वो कौन है? इन्होंने हराया किसको है? इन्होंने हंस नेमन को हराया है जो कि यूएसए से बिलोंग करते हैं। और कौन है यहाँ पे जो बने हैं? ये है तेलंगाना से ही व्युपला प्रणीत इनका नाम है, इनको याद रखिएगा। पेपर में डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाएगा कि ये किस स्पोर्ट से रिलेटेड है, तो यहाँ पे इनका नाम याद रखिएगा।
यूनाइटेड नेशन के द्वारा इंटरनेशनल डे मनाया जाता है फैमिलीज का, जो कि अक्रॉस ग्लोब ऑब्जर्व किया जाता है 15 मई को। इसकी थीम थी इस बार डेमोग्राफिक ट्रेंड्स एंड फैमिलीज, तो यहाँ पे इसको याद रखिएगा, ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है। आज का लास्ट क्वेश्चन पे आते हैं, कौन से स्टेट के सीएम ऐसे हैं जिन्होंने रिसेंटली फ्लैग ऑफ करा है 406 वेटरनरी एम्बुलेंसेस को अंडर the पशु चिकित्सा एम्बुलेंस, एनिमल एम्बुलेंस जिसे कहा जाता है स्कीम। देखो ये पशु चिकित्सा एम्बुलेंस या एनिमल एम्बुलेंस जो है ये किसके द्वारा करी गई है, तो ये मध्य प्रदेश के जो सीएम हैं शिवराज सिंह चौहान, इनके द्वारा यहाँ पे इसको किया गया है। और एक टोल फ्री नंबर भी जो है यहाँ पे दिया गया है जो है 1962। अगर आपको भी ज़रूरत है किसी एनिमल की ट्रीटमेंट के लिए, अगर आप मध्य प्रदेश से हैं तो आप इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं, तो यहाँ से एम्बुलेंसेज जो है वो वहाँ पे आ जाएगी। और यहाँ पे आज के लिए सिर्फ इतना ही। ये थे हमारे इंपॉर्टेंट सेकंड वीक के करंट अफेयर। जो लोग हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं आप हमारे साथ टेलीग्राम पे हमें फॉलो कर सकते हैं, आप ट्विटर पे, फेसबुक पे और इंस्टाग्राम पे भी हमारे साथ जुड़ सकते हैं। आप हमारी ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर पे। और अगर आप लोग हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं आप हमारी लाइब्रेरीज में विजिट कर सकते हैं। अगर आपको कोई क्वेरी आप हमें मेल या इस नंबर पे व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। तो चलिए आज के लिए सिर्फ इतना ही, मिलते हैं जल्दी नए लेक्चर के साथ। कल ही हम लोग कोशिश करेंगे मई थर्ड वीक के आप लोगों के लिए Test ले आए, और जब लास्ट के 4 दिन बचेंगे इस महीने के, या फिर जब नेक्स्ट मंथ शुरू होगा तो हम लोग वही 5 सेकंड के Test आपके यहाँ पे ले आएंगे रिवीजन के तौर पे। Okay guys, bye bye, take care, all the best. मिलते हैं जल्दी नए लेक्चर के साथ। अभी के लिए दीजिए इजाजत। Have a nice day, bye bye, take care, good night.